Hello friend, welcome back to my channel Sushma ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एकदम से नई सी यूनिक सी रेसिपी जो आज आपको गोभी से बनाना बताऊंगी। और ये एकदम से बढ़िया सी रेसिपी है जिसके आगे आप पनीर को भी खाना भूल जाओगे। और घर के रखे सामान से आपको आज मैं बताना बताऊंगी बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से। और फ्रेंड्स, अगर मेरे आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। और चलो फ्रेंड्स, मिलकर अब रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने के लिए मैंने आधा किलो गोभी ली जिसे मैंने अच्छी तरह से काट कर धोकर एक बाउल में निकाल लिया और इस तरह से पीसेस कर लिए हमने इसके। अभी हम मिक्सी का जार लेंगे हम और गोभी के एक पीस करके हम इसमें अब ऐड करेंगे। सभी गोभी इसमें हम ऐड करके ले लेंगे। और सभी गोभी हमने मिक्सी के जार में डाल दी। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच मलाई, फ्रेश मलाई है हमारी। और इसे अब हम एकदम से बढ़िया सा पेस्ट बना कर ले लेंगे। इस तरह से अब मिक्सी चला लेंगे। दो से तीन मिनट में पेस्ट हमारा बनकर तैयार है। ये देखिए अब ये हमारा बढ़िया सा पेस्ट तैयार है, बिल्कुल बारीक इस तरह से। और अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे सभी पेस्ट को। और सभी मिश्रण हमने एक बाउल में निकाल के ले लिया है। और अब इसमें हम करेंगे कुछ मसाले ऐड। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें एक चम्मच जीरा छोटा और साथ में डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक हम इसमें अभी कम डाल रहे हैं क्योंकि बाद में हमें ग्रेवी में भी नमक ऐड करना है। आप और डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च इसमें और साथ में डालेंगे यहाँ पर हम इसमें चावल का आटा दो चम्मच। ये हमारा दो चम्मच चावल का आटा है हमने जो इसमें डाला है। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। और सभी चीज़ें हमने अच्छी तरह से मिक्स करके ले ली है। अब इसे दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। जब तक के लिए इसका मसाला तैयार कर लेते हैं हम। इस तरह से हम ग्राइंडर लेंगे एक और इसमें हम डालेंगे लहसुन, सात से आठ कली लहसुन की और दो से तीन हरी मिर्च, हरा धनिया थोड़ा सा। और इसे अब दरदरा हम पीस के ले लेंगे और इसे इस तरह से चला के हम दरदरा का पेस्ट बना के ले लेंगे। ये हमारा मसाला बनकर तैयार है। हमें मसाले को इस तरह से दरदरा सा ही रखना है। मसाला हमारा एकदम बढ़िया सा तैयार है। चलो अब देख लेते हैं बैटर की ओर एक बार। बैटर भी हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। इसे मिक्स कर लेते एक बार फिर। और जो हमने मसाला पीसा था अब इसमें डालेंगे एक चम्मच और बाकी का मसाला रखेंगे हम साइड में और इसे अब कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। सभी चीज़ें हमने अच्छी तरह से मिक्स कर ली। अब हम एक प्लेट लेंगे। प्लेट को हम अच्छी तरह से ग्रीस करेंगे ऑयल के साथ।
प्लेट को हमने ग्रीस करके ले लिया है। अब इसमें डालेंगे बैटर। सभी बैटर हम इसमें हम डाल के ले लेंगे प्लेट में और अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे। सभी बैटर को हमने अच्छी तरह से प्रेस करके ले लिया है। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी पहले, एक गिलास के करीब। और इस तरह से एक बाउल लेंगे जिसमें हमने तीन प्याज लिए हैं और साथ में डालेंगे दो टमाटर और साथ में डालेंगे छः से सात कली लहसुन की और साथ में डालेंगे आधी कटोरी पानी की इसमें। और अब इसमें डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो से तीन हरी मिर्च। इस तरह से हमारे मसाले जो हैं बॉईल हो जाएंगे और साथ में जो हम बैटर रख रहे हैं वो भी हमारा अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। और इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर पकाएंगे धीमी फ्लेम पर। पंद्रह से बीस मिनट हमारे हो चुके हैं। चलो अब देख लेते हैं हम इस तरह से। चलो चेक कर लेते हैं हम। ये देखिए हाथ लगा के हम देख रही हूँ ऊपर से सूखा हुआ है बिल्कुल हमारा जो बैटर है, हाथों में नहीं चिपक रहा। अब इसे हम रखेंगे साइड में। और हमने जो ग्रेवी के लिए मसाला रखा था चलो उसे भी देख लेते हैं। ये देखिए टमाटर के ऊपर जो स्किन है अब इसे हम इस तरह से निकाल के ले लेंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। उसके बाद इसके पीसेस कट करेंगे। अब मैंने कढ़ाई ली है, कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखा हुआ था। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल। तेल हमारा अब गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरे को चटकने देंगे और साथ में डालेंगे जो मसाला हमने बचाया था, धनिया और लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट, और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कुछ सेकंड के लिए इसे भून लेंगे हम। मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसमें हम डालेंगे ग्रेवी जो हमने तैयार की थी प्याज टमाटर अदरक लहसुन की, और उसे अच्छी तरह मसालों के साथ भून लेंगे हम। उसमें थोड़ा सा पानी करेंगे ऐड और इसे अब तीन से चार मिनट के लिए हम अच्छी तरह से भून के ले लेंगे मसाले को। मसाले को तीन से चार मिनट हमारे हो चुके हैं। अब इसमें हम करेंगे मटर ऐड और मटर को मसालों के साथ अच्छी तरह से भून के ले लेंगे। फिर वापस से हमें तीन से चार मिनट के लिए मसालों के साथ मटर को भूनना है। तीन से चार मिनट हमारे हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। एक चम्मच डालेंगे हम नमक। नमक आप टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। और साथ में डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च। लाल मिर्च हम इसमें कम डाल रहे हैं क्योंकि हमने हरी मिर्च पहले यूज़ की हुई है। और साथ में डालेंगे अब हम इसमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच और साथ में डालेंगे धनिया पाउडर आधा चम्मच।
और साथ में डालेंगे कस्तूरी मेथी हाथों से मसल कर अच्छी तरह से। इस तरह से मसल के डालने से इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में। और सभी मसालों के साथ हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मसालों को। और अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी ताकि जो हमारे मसाले अच्छी तरह से पक जाए। और इसे अब हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से मसालों को इसी तरह से पकाएंगे बिना ढके। और मसाले हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं। तीन से चार मिनट हमारे हो चुके हैं सभी मसालों को भूनते भूनते। अब इसमें हम डालेंगे गोभी का पनीर जो हमने घर पर बनाकर तैयार किया है। और इसे अब हम मसालों में ऐड करेंगे। ये आपको दिखा रही कितना सॉफ्ट सॉफ्ट बनकर पनीर जैसा बिल्कुल तैयार हुआ है। और इसे अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे हम। और साथ में डालेंगे आधा गिलास पानी और सभी मसालों के साथ इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सभी मसालों के साथ हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब इसे हम एक से दो बॉयल आने तक पकाएंगे और एक से दो बॉयल हमारे आ चुके हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरा धनिया और गैस को कर देंगे बंद। और ये हमारी एकदम बढ़िया सी गोभी की नई रेसिपी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ऊपर से अब हम इसमें ऐड करेंगे मक्खन टेस्ट बढ़ाने के लिए। और मैं फिर लेके आऊँगी आपके लिए इससे भी अच्छी अच्छी रेसिपी। जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।